ये गाइज इट्स मी रामकुमार वर्मा और यू आर वाचिंग देशी गेमर यूट्यूब चैनल तो गाइज आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप नए सीजनल इवेंट्स को किस तरह से कंप्लेट कर सकते हो और इस नए कैरेक्टर को किस तरह से जल्दी से जल्द ले सकते हो तो गाइज इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करते हैं तो चलिए गाइज आपको ज्यादा बोर ना करते हुए सिधे वीडियो को स्टाट करते हैं तो गाइज इस character को लेने के लिए और इस seasonal events को पूरा करने के लिए आपको कुछ missions मिले हैं जिनको आपको complete करने हैं तो गाइज चल जो मैं फटा फट वीडियो में आपको बताता हूं कि वो क्या क्या मिशन से और उसको किस तरह से आप complete करोगे तो गाइज यहाँ पर सबसे पहला यहाँ पर आपको जो देखने को मिलेगा mission वो mission यह है कि आपको पैरड़ेट मिसाइल जो है वो यूज करना है गेम में फाइब टाइम तो इसको आप कैसे यूज करोगे तो गाइज इसके लिए सीधा score streak में आप जाओगे तो यहाँ पर आपको वो मिसाल यहाँ पर दिख जाएगा इसको आपको एक वाइप कर लिना है मैंने इसको एक वाइप कर रखा है तो इस तरह से आप इसको MP matches म पास बार यूज करना है और जब आप इसको पास बार यूज कर लोगे तो पहला मिसन जो है वो आपका complete हो जाएगा उसके बाद गाइस बढ़ते सेकेंड मिसन की तरफ तो सेकेंड मिसन में आपको क्या करना है आपको hard point mode जो हमारा game में यहाँ पर मैं आपको दिखा देता ह यह mode जो है वो hard point mode है तो इस mode में आपको 10 point collect करने है तो यह mission आपके पूरे हो जाएंगे उसके बाद guys next point की बात करें मतलब हमारे next mission की बात करें तो next mission में आपको क्या करना है कि आपको किसी भी sniper से आपको 10 enemy को headshot मारने है तो यह भी आप काफी easily कर लोगे मुझे पता है guys उस उसके बाद guys next mission यहां पर मारा क्या बचता है तो हमारा next mission है कि kill 10 enemy with Arctic 50 with no attachment मतलब कि आपको कोई भी attachment नहीं रखनी है अपने Arctic 50 में यहां पर मैं वीडियो में दिखाया देता हूं आपको किस तरह से और इस तरह से बिना कोई attachment के आपको headshot मारने है किसको तो enemy को 10 enemy को headshot मारने ह उसके बाद guys next mission और आखरी mission की बात करें तो यहां पर last mission है कि आपको continuously 15 enemy को kill करना है मतलब कि MP मैच में अगर आप मर जाते हो और फिर से वापस जिन्दा होके अगर enemy को kill करते हो तो इस तरह से वो head नहीं किया जाएगा आपको continuously मतलब लगाता और बिना मरे हुए आपको 15 enemy को kill करना है तो यह sad किनी किनी को थोड़ा सा hard लगे लेकिन जो pro player बन चुके उनके लिए यह भी mission काफी easy है तो उम्मीद है guys यहां पर कि आप इस mission को काफी easily आपको समझ में आया होगा कि किस तरह से complete करना है तो guys आपको अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे ताकि ऐसे स्योडी मोबाल के वीडियोज का notification आपको मिलता रहे तो चलिए गाइच आज के वीडियो में बस इतना ही फिर मिलते किसी next वीडियो में तब तक के लिए जाहें जिए बार